वेल्कम बैक टो मैं चैनल सोनम स्रीयल व्लोग में आप सभी का स्वागत है तो मैं सोनम स्वागत करती हूँ आप सब का आपने योट्यूब चैनल में आज की वीडियो होने वाली बहुत ज्यादा इंट्रेस्टिंग तो पूरी वालो कैसे हैं आप सब वोप आप सभी पूरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कोमेंट सेर जरूर करें चैनल के नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें तो चलिए सुरू करते हैं आज की रेसिपी आज की रेसिपी है वाडा पो महराष्ट का फेमर्ज डीस इसी बनाने के लिए हमें चाहिए क्या क्य चीजें आईए जानते हैं तो हमें चाहिए बड़े कटे लिए प्याज अब्रक लेसन की पेश्ट और कारें सरसुन, कड़ी पत्ता, जीरा, हरी मिर्च, हेंग, और हरी धनिया इसकी बार मैं बताने जा रही हूं आप सभी को इसे कैसे बनाते हैं और किस तरीके से इसे बना जाता है कभी-कभी हमें ऐसा होता है क्या बनाना है और क्या चीजे उनमें चाहिए होता है बट कीन चीजों को कभ यूज करना है और केसे यह नहीं पता हना है जिसके कराण में बनाइव चीजों को डेस्ट उस तरह हम चाहते हैं तो बॉट कीन चीजों को कईसे यूज करना है यह म्यांते इस लगायतज सीन घुझा एक व्याच आपको अच्छी लगेगी जाए उतने को एंटिटी में और फिर उसमें एड़ कर रहे हैं श्वाद मिशार नमाख, हल्दी पॉडर, मिर्ची पॉडर और थोड़ा सा ठाने वाला सोड़ा और भी सन पॉडर में इस प्रकार शका घौल तियार करना कि भी सन नजादा घार ही में और फिर नाजादा प Carry on से इसका अच्छा सा मुखुल बना लेते हैं इसमें जो ना जादा गाड़ी होने चाहिए ना पत्नी जब तक हमारे आलू बलते हैं तब तक हम सारी चीजी को हम चीजा को रोडी कर लेते हैं और बनाते हैं हम और आप मिलके वड़ा पो महाराष्ट की फेमस डिस बहुत में इ करती हूं कि मैं मुंबई जैसा वड़ा पो आप सभी के साथ बना के सेयर कर पाऊं तो चलिए कोशिस करती हैं करते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे बेशन का गूर अच्छी तरह हैं तयार हो चुका है ना ज्यादा पत्ली है ना ज्यादा मूं गाड़ी और यहां पे छोड़ी सी हींग करी पत्ता और उसके बाद आपके कटे हूए प्याज को रखा ब्राउन दूने तक उसे भूनेंगे उसके बाद हम डालेंगे उसमें अबर्बत अपके सारे मसाले, जीरा पोडर, धनिया पोडर, मिर्ची पोडर और नमक स्वाद अनुसार इन सब चीजों को गुनने के बाद हमेश में आपने मैस किये हुए आलू डाल देंगे और उसे अच्छे से प्राय करेंगे अच्छे से प्राय करने के बाद जब आलू आपके अच्छे से प्राय हो जाए तो उसमें आप एड करेंगे हरी धनिया औ इसके बाद है मैं इसके कड़ाई से बाहर निकाल लेंगे आप जैसा कि देख सकते हैं आलू कितना अच्छा कलर आया है और नहीं टेश्टी भी बना है और यहां पर मैंने न वीचे उतार की भी दन्धनिया एड किया है आप चाहे तो आपको अगर धरी दन्या की टेश्ट ब आपने देखा और आपने देखा और अब हम करेंगी वर्रे को तलेंगे उसके लिए हमने किया है को अब कड़ाई गैस पर चड़ा दी है और उसके बाद हम उसमें और डालेंगे जिसमें की बड़े अच्छी से निगन पूरी तरह ऑइल के अंदर वो इतना ऑईल आप डाल आपने से पहले वड़े को डाल देंगे तो आपको बेशन फैल जाएगा कड़ाई में जिसे वड़े अच्छे सेफ में नहीं बनेगे इसलिए आयल के घरब होने तक अच्छे वेट करें आप उसके बाद जो बेशन का गुलम में बनाया है उसमें आपने आल के बनाए हो गया है आपका वड़ात तयार जैばい इसके बाद की कुलिप लेना आप बुल गई हुँ हुआ तो रिम आप कीजिया और इस तरह मैंने एक एकर के सारे वड़े तल लिए और उसके बाद हम करते हैं मारे मारा बाण से बड़ा क्लिप में हैं टो इस तरह से बन गए हमारे बोडा ऑठाव और और आयμεंके आप आप करते हैं विडियो के मातियम से मैं वडा पो टेस्ट करके रिघा करदें और आप कर, आप अपّने घरों ने बना के विडियो कर देख 역시 एवां महाराश्ट की फहेमेर डरीज और मुझे बताईए कि कैसे तो कॉमेंट बोक्स में जरूर बताईएगा वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कॉमेंट से जरूर केजिएगा चैनल पे नए है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर केजिएगा यहां आमका रहे वहाप और पूरी फैमिली के साथ आप देख सकते हैं इसमें हम चटनी लगा बेहत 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 खाल रखे और जो भी गलती है अगर कुछ वीडियो में हुई होई है तो उसके लिए सौरी और वीडियो कैसा लागा कॉमेंट बोक्स में जरूर बताईएगा और प्लीज प्लीज दिम्लोग नहीं चाहें नहीं पर नहीं है तो सब्सक्राइब करना ना बाद बाद तेकर